rainbow7 चैनल की ओर से मदन गोपाल का सतरंगी नमस्कार। टूरिस्ट के लिए सबसे पहले लेटेस्ट जानकारी और लेटेस्ट वीडियो और तुरंत रिप्लाई देने वाले चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। तो इस वीडियो में मैं kinner kailash, श्रीखंड महादेव और मणिमहेश के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। यदि आप इन की यात्रा कार्यक्रम बना रहे हैं तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है और एक मैं ऑडियो क्लिप भी सुनाने वाला हूं जिससे ये साबित हो जाएगा कि जो मैं बात बता रहा हूं वो सत्य है। इसलिए वीडियो को कीजिए अभी से लाइक और लिखिए हर हर महादेव और वीडियो के साथ बने रहिएगा। हिमालय पर्वत के अंदर panch Kailash अवस्थित है और इनके साक्षात दर्शन हेतु भक्तगण है वो यहाँ जाते हैं और एक महान आध्यात्मिक अनुभूति का अनुभव प्राप्त करते हैं और यहाँ पांचों कैलाशों की जो यात्रा कर लेता है वो पंच कैलाशी कहलाता है। यदि आपने इन पांचों कैलाशों की यात्रा की है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में अपना अनुभव अनुभव शेयर कीजिएगा या एक भी कैलाश की यात्रा की है तो ज़रूर अनुभव बताइएगा। हिमालय में अवस्थित पंच कैलाशों में से तीन कैलाश हिमाचल प्रदेश में अवस्थित है, इसलिए इसको देवभूमि के नाम से जाना जाता है। और आप इन तीन कैलाशों में से किसी कैलाश की यात्रा का कार्यक्रम बना रहे हैं तो ये खबर आपके लिए है, केवल आपके लिए। तो सबसे पहले हम बात करें श्रीखंड महादेव, तो इसके अंदर सबसे प्रथम जो स्क्रीन पर चल रहा है वो kinnaur kailash है और दूसरी स्क्रीन पर श्रीखंड महादेव। और मणि महेश के जो अंत में, वीडियो के अंत में मैं लेटेस्ट वीडियो आपको दिखाने वाला हूं, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और हर हर महादेव ज़रूर लिखिएगा। विश्व में सबसे कठिन धार्मिक यात्राओं में हिमाचल का जो कुल्लू जिले का श्रीखंड महादेव, यहाँ की यात्रा है वो सरकार ने पिछले सात सालों से एक ट्रस्ट के अधीन के द्वारा ट्रस्ट के द्वारा की जाती थी और इसी वर्ष ट्रस्ट के द्वारा की जानी थी, लेकिन सरकार ने कोविड नाइन्टीन के तहत इसको रोक लगा दी क्योंकि संक्रमण इस वजह से ज़्यादा भी फैल सकता है। तो श्रीखंड महादेव है ये कठिनतम यात्राओं में से माना जाता है, क्योंकि कई ग्लेशियर इसको पार करके उसके बाद पहुंचाया जाता है। यात्रा से पूर्व जूना अखाड़ा निर्मंड में अंबिका माता की जो छड़ी दर्शन के लिए निकाली जानी थी, उस पर भी प्रशासन ने रोक लगा दी है। इस छड़ी यात्रा में साधु संतों सहित अंबिका माता के कारकुन भी भाग लेते हैं, जो पूर्णिमा के दिन महादेव की पूजा अर्चना के बाद लौटते हैं। ऐसा इतिहास में पहली बार होगा जब श्रीखंड महादेव का कोई भी श्रद्धालु दीदार नहीं कर पाएगा और माता अंबिका की छड़ी भी श्रीखंड नहीं पहुंच पाएगी। यात्रा हर वर्ष 15 जुलाई से स्टार्ट होती है और एसडीएम आनी श्री जय सिंह जी ने बताया कि कोरोना संक्रमण के खतरे को देखते हुए इस वर्ष यात्रा पर रोक लगा दी गई है। कोई भी श्रद्धालु यदि चोरी छिपे जाएगा तो रास्ते के ऊपर पुलिस जो नाके लगाए हैं और उनका यदि आप उल्लंघन करेंगे तो आपको निर्धारित दंड भी दिया जा सकता है। kinner kailash की यात्रा करने से पूर्व मैं आपको दर्शन कराना चाहूँगा श्री मणि महेश के, जो इस वर्ष के ही फुटेज आपको मैं दिखाना चाहूँगा। मणि दर्शन आपके सामने हो रहे हैं और श्री मणि महेश के जो ये फुटेज हैं, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के ऊर्जावान साथी गए थे इस वर्ष, इस अभी 10-15 दिन पहले, तो उनके द्वारा जो फुटेज उपलब्ध करवाए हैं वो आपके सामने जो मणि महेश पर्वत है या आसपास पार्वती कुंड है सभी के, और ये जो त्रिशूल इसी वर्ष अध्यारोपित किया गया था, आपको जानकारी होगी, सॉरी लास्ट ईयर किया था, उसका भी आप यहाँ देख लीजिएगा कितनी बर्फ़ का साम्राज्य यहाँ है, पूरा का पूरा त्रिशूल अंदर दशा हुआ है और मणिमहेश पर्वत आपके सामने विराजमान है। और अब आपको हम बताना चाहेंगे kinner kailash yatra के बारे में। जिला किन्नौर जो हिमाचल प्रदेश में हर वर्ष आधिकारिक यात्रा होती है, एक से 11 अगस्त के मध्य होती है kinner kailash yatra, लेकिन इस वर्ष भी स्थगित कर दिया है क्योंकि आपको जानकारी होगी कि लास्ट ईयर भी kinner kailash yatra है वो स्थगित कर दी गई थी और इस संबंध में मैंने वीडियो भी अपलोड किया था और उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, देख सकते हो। और यहाँ मई तक तो चोटियों पर बर्फ़ पड़ती रहती है और कोविड नाइन्टीन के चलते यह यात्रा कार्यक्रम है वो स्थगित किया। श्रीखंड महादेव छड़ी समिति के निवर्तमान सदस्य देवधर जी कश्यप है, उनसे हमारी बातचीत हुई थी और उस बातचीत के अंश आपको मैं कॉल हुई थी, कॉल रिकॉर्डिंग में सुना रहा हूँ और उनके तीनों जो कैलाश है उनके संबंध में उन्होंने प्रकाश डाला, इसलिए इस बातचीत को पूरा सुनिएगा और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर इसको अभी से लाइक कीजिएगा और हर हर महादेव तो ज़रूर लिखना बनता है। और हमारे साथियों ने कितने शानदार फुटेज घर बैठे आपको श्री मणि महेश के दर्शन आपको करवाए हैं, उनका भी धन्यवाद बनता है। इन तीनों कैलाशों के बारे में कोई भी सूचना परिवर्तित होती है, संशोधित होती है तो आपको इस चैनल के माध्यम से मैं जल्दी से जल्दी अपडेट उपलब्ध करवाने का प्रयास करूंगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले वो आपके लिए उपयोगी होगा। तो ऑडियो सुनिए।
हाँ सर, मैं rainbow7 से मदन गोपाल बोल रहा हूँ और मैं ये जानना चाहता हूँ कि आप पहले अपना पद का नाम बताइए और ये जो यात्रा कार्यक्रम है वो इस वर्ष 2020 में किस प्रकार रहेगा, जितने भी कैलाश हैं उनके बारे में आपसे बताइएगा। पहले अपना परिचय दीजिए।
मैं देवराज कश्यप हूँ। मैं वैसे ये जो पद मैंने इस बार तो छोड़ दिया है, वैसे अभी हमारी ट्रस्ट कोई वो नहीं हुआ है, ठीक है।
हाँ जी। हाँ हाँ जी।
तो और फिलहाल जो है इस वर्ष जो है ये श्रीखंड छड़ी यात्रा का जो कार्यक्रम है वो हमारे because chairman जो है डीसी कुल्लू हैं, तो उनकी जो वहां से जो मतलब ऑर्डर थे, उन्होंने ये कहा है कि कोरोना वायरस की वजह से इस वर्ष जो है ये जो यात्रा है वो गवर्नमेंट लेवल पर जो है इसको स्थगित कर दिया गया है और ना किसी को अलाउ किया जाएगा जाने के लिए।
हाँ जी।
वहां पुलिस के नाके लगा देंगे, कोई भी कोई भी आदमी जो है श्रीखंड यात्रा के लिए नहीं जा सकेगा।
हाँ जी। यानी कि श्रीखंड यात्रा जो महादेव जी की यात्रा है वो मतलब कोरोना वायरस की वजह से और ये इसी महत्वपूर्ण कार्य जो कार्यक्रम है इस कारण से ये स्थगित हुआ है। और किन्नर जो kinnaur kailash है उसकी यात्रा के बारे में।
जी, kinnaur kailash की भी जो मुझे सूचना मिली है वो भी वहाँ के जो डीसी किन्नौर हैं उन्होंने उसको जो इस जो संक्रमण के मद्देनजर उसको भी स्थगित कर दिया है।
हाँ जी। हाँ, नहीं ये भी अखबार में आ रखा है दोनों।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
और श्री मणि महेश यात्रा के बारे में आप।
मणि महेश के मणि महेश के बारे में मुझे कोई सूचना नहीं है, लेकिन ये मुझे लगता है कि भी जब ये यात्राएं जो है गवर्नमेंट ऑफ हिमाचल प्रदेश की तरफ से स्थगित हुई हैं तो ये सभी यात्राएं स्थगित होंगी, क्योंकि अमरनाथ यात्रा को भी स्थगित कर दिया गया है।
हाँ जी। यानी कि जितने भी कैलाश की यात्रा है।
जितने भी कैलाश की यात्राएं हैं वो फिलहाल कोरोना वायरस की वजह से जो है वो स्थगित कर दी गई है।
बहुत बहुत धन्यवाद श्रीमान जी।
ये थे श्रीमान देवधर जी कश्यप, श्रीखंड कैलाश छड़ी समिति के अध्यक्ष, निवर्तमान अध्यक्ष, अभी अध्यक्ष नहीं है। तो उन्होंने क्लियर कर दिया कि किस प्रकार ये यात्रा है वो स्थगित हो गई है और श्री मणिमहेश के बारे में भी उन्होंने बताया है। और इस संबंध में कोई भी अपडेट प्राप्त होगी, यदि कार्यक्रम वापस भी चालू रख दिया जाता है तो भी मैं चैनल के माध्यम से आपको अपडेट उपलब्ध करवाने का प्रयास करूंगा। यह अपडेट आपको ज़रूर पसंद आया होगा तो वीडियो को कीजिए लाइक, शेयर और हर हर महादेव। वीडियो पूरा देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।